दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र संसद के अंदर पधारे सभी राजस्व सेवा, भारतीय रेलवे कार्मिक सेवा के अधिकारी का मैं संसद के इस कक्ष में हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। आप सब लोग देश की महत्वपूर्ण प्रतियोगी परीक्षा संघ लोक सेवा आयोग में प्रतियोगी परीक्षा के उत्तीर्ण होने के बाद आपको देश की अलग अलग सेवाओं में कार्य करने का, देश सेवा करने का और आपके प्रयासों से देश के लोगों के जीवन में परिवर्तन करना और उनकी चुनौतियों का समाधान करना और लोकतांत्रिक व्यवस्था के अंदर हम किस तरीके से सरकार की नीतियों, पॉलिसीज के माध्यम से लोगों के जीवन में परिवर्तन ला सकते हैं, उसमें आपकी सकारात्मक भूमिका रहेगी। आप सब लोग अलग अलग राज्यों से यहां पर आए हैं। आपकी पृष्ठभूमि भी अलग अलग तरीके की है। इंजीनियरिंग सेक्टर से ज्यादा इस प्रतियोगी परीक्षा के अंदर पास होकर आए। इंजीनियरिंग के बाद डॉक्टर भी हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट भी हैं और विशेष रूप से अलग अलग भाषा, अलग अलग बोली, अलग अलग संस्कृति से आप लोग आए हैं। आपको एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी मिली है।
ये सेवाएं देश के लिए राजस्व की सेवा हो या रेलवे की कार्मिक सेवा हो, सभी सेवाएं महत्वपूर्ण होती है। और उस महत्वपूर्ण सेवाओं के अंदर हम किस तरीके से जो हमने कुछ भी अनुभव प्राप्त किया, जो हमने शिक्षा प्राप्त करते समय अनुभव किया, शिक्षा के बाद अलग अलग सेक्टर्स के अंदर हमने जो अनुभव प्राप्त किया और उसके बाद इन सेवाओं के अंदर प्रशिक्षण के अंदर अपन ने जो अनुभव प्राप्त किया, जो कुछ भी आपने प्रशिक्षण में सीखा, उस प्रशिक्षण के बाद आपको इन सेवाओं के माध्यम से एक सकारात्मक परिवर्तन की महत्वपूर्ण जिम्मेदारी मिलेगी। व्यक्ति के जीवन में सरकारी सेवाएं दो तरह की होती है। एक सरकारी सेवा होती है जो जुनून होती है, जिसमें कुछ न कुछ परिवर्तन करने की सामर्थ्य होता है, शक्ति होती है। परिवर्तन करने के लिए हम अपने सेवाओं में नए क्या परिवर्तन कर सकते हैं, क्यों टेक्नोलॉजी का जमाना आ गया, टेक्नोलॉजी के साथ ह्यूमन रिसोर्स के लिए भी आपको व्यक्तिगत संपर्क करना पड़ेगा और आपकी सेवाएं जनता से सीधे सीधे संवाद से जुड़ी हुई है। इसलिए आपको विशेष रूप से इन सेवाओं में हमारे नौजवानों की बौद्धिक क्षमता, उनका इनोवेशन, उनकी रिसर्च करने की नई शक्ति और सामर्थ्य से आपको एक बेहतर परिवर्तन करने के लिए शुरुआत करनी पड़ेगी। और इस 75 वर्ष की लोकतंत्र की यात्रा में हमने बहुत सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक परिवर्तन किए। हमारे देश के अंदर संसदीय लोकतंत्र प्रणाली है और दुनिया के अंदर आज संसदीय लोकतंत्र प्रणाली को शासन चलाने की सर्वश्रेष्ठ प्रणाली मानी गई है। तो इस लोकतंत्र की संसदीय प्रणाली के अंदर संसद को समझना, संसद की कार्यप्रणाली को समझना, संसद में होने वाली डिबेट, चर्चा को समझना और संसद में समय समय में नीतियों, पॉलिसी और उसके बाद कानून बनाने के समय जो डिबेट, चर्चा हुई उसको समझना, यह आपके जीवन में सबसे महत्वपूर्ण है। आप किसी भी नीतियों बनी, पॉलिसी बनी, उस पर क्या चर्चा हुई, संसदों के, विधानसभाओं के किसी भी पॉलिसीज के अंदर, नीतियों के अंदर क्या विचार थे, जब कानून बनाते समय कानून क्यों लाया गया, कानून लाने का उद्देश्य क्या था और कानून के बाद उसमें परिवर्तन करने के क्या क्या कारण थे। हर कानून, हर सरकार कोशिश करती है कि हम किस तरीके से अपनी जनता के सकारात्मक परिवर्तन कर सकें, उनके जीवन को सरल बना सकें और सरकारी योजनाओं के माध्यम से हम करप्शन कम करते हुए हर व्यक्ति के जीवन में सकारात्मक परिवर्तन ला सकें। इसलिए जब आप डिबेट चर्चाओं को संसद की देखोगे तो आपको उन जनप्रतिनिधियों के अनुभव, विचारों को समझने का एक अनुभव संसद से मिलेगा और उसके बाद आपके जीवन के अंदर एक नई दिशा मिलेगी कि हमें हमारी सेवाओं में रहते हुए मुझे नया कुछ परिवर्तन करना है। मेरे विभाग के अंदर मेरे प्रयासों से, मेरे अनुभव से, मेरी शिक्षा से, मेरे ज्ञान से मैं विभाग में क्या परिवर्तन कर सकता हूं। विभाग की नीतियां, पॉलिसी बनाते समय आपके इनपुट, आपकी अनुभव का लाभ उस विभाग को मिले और उसके बाद विभाग के माध्यम से, डिपार्टमेंट के माध्यम से जनता के अंदर हम नया परिवर्तन कर सके। अब परिवर्तन का युग शुरू हो चुका है, टेक्नोलॉजी का जमाना है। जितनी टेक्नोलॉजी आई उतनी पारदर्शी आई है, सरलता आई है और इस पारदर्शिता, सरलता लाने के साथ टेक्नोलॉजी से हम लोगों की पहुंच तक नजदीक पहुंचे हैं। टेक्नोलॉजी के माध्यम से हम अपने यहां पर लोगों के समस्याएं, कठिनाइयां को भी ऑनलाइन ट्रैकिंग कर सकते हैं। जैसे राजस्व सेवा के अधिकारी हैं, राजस्व सेवा के अधिकारियों का काम राजस्व इकट्ठा करना भी है, लेकिन जो राजस्व देने वाले व्यक्ति हैं उनको राजस्व देते हुए उनके मन में विचार यह आए कि मैं जो राजस्व दे रहा हूं, जो धन दे रहा हूं, उस धन से मेरे समाज में सकारात्मक परिवर्तन आएगा।
और किस तरीके से हम रेवेन्यू सेक्टर के अंदर पॉलिसी, नीतियों, कानूनों बनाने में जो जो परिवर्तन उसे और बेहतर हमारे क्या सुझाव हो सकते हैं, ताकि हम और बेहतर तरीके से राजस्व भी इकट्ठा हो, देने वाले को सुविधा हो, सरलता हो, करप्शन के सिस्टम को कम करते चले जाएं, ह्यूमन टच को कम करते चले जाएं और पारदर्शिता शासन में आए और प्रशासन में पारदर्शिता आए, उसके अपने अनुभव का लाभ सरकार को भी मिले। इसी तरीके से रेलवे की पर्सनल सर्विस है। रेल परिवार एक बहुत बड़ा परिवार है, जहां पर आज की तारीख में सबसे ज्यादा देश की केंद्र सरकार में सबसे ज्यादा रेल परिवार में काम करने वाले, और इसलिए रेलवे की अलग अलग सर्विस को एक करने का काम किया है। इसलिए आपको केवल पर्सनल सर्विस से नहीं, आपको रेलवे की सब सिस्टमों को समझना पड़ेगा। रेल में काम करने वाले कर्मचारियों की कठिनाइयों को समझना पड़ेगा और उसके बाद कठिनाइयों के साथ जो हमारे रेल में यात्री करने वाले उन आम आदमी यात्रियों की कठिनाइयों को समझना पड़ेगा। मालगाड़ा गाड़ी के अंदर किस तरीके से नया परिवर्तन कर सकते हैं जिससे गंतव्य स्थान पर जल्दी पहुंचे, कम खर्चा आए, रोड एक्सीडेंट बचेंगे, रोड खराब होना बचेंगे। इन सारी सेवाओं में बहुत परिवर्तन आया, लेकिन और परिवर्तन करना है। विराम विश्राम हमारी जिंदगी में नहीं होना चाहिए। हमारे जिंदगी में तो हम हर समय नई सोच, नया चिंतन और नए सोच और नए चिंतन से, हमारे सहयोग से, हमारे प्रयासों से विभाग में परिवर्तन लाना और आम जनता के जीवन में परिवर्तन लाना, इन दोनों सकारात्मक दिशा में काम करना पड़ेगा। क्योंकि लोकतंत्र में जनता का शासन और जनता के शासन में शासन की उपयोगिता और सरकार की उपयोगिता जब होती है, जब हम उनके जीवन में सकारात्मक नए परिवर्तन ला सके। और इसके लिए आपके ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। हमें क्वालिटी, क्वांटिटी दोनों पर बेहतरीन काम करना है और मुझे आशा है कि आप अमृतकाल के समय में हो। ये अमृतकाल हमारे लिए महत्वपूर्ण है और अगले 25 वर्ष भारत के लिए और महत्वपूर्ण है। तो हमारी कार्यक्रम, नीतियां, पॉलिसी बनाते समय हमारा सोच, चिंतन अगले 25 सालों का होना चाहिए।
एक लंबी सोच के साथ हम नए विचार के साथ परिवर्तन करेंगे। हमारे पड़ोसी देश रॉयल भूटान के अधिकारी भी यहाँ पर आए और आपने देखा होगा भूटान में किस तरीके से उन्होंने पर्यावरण, जलवायु उस विषय पर कितना ध्यान केंद्रित करते हुए अपने सिस्टम को रेवेन्यू पार्ट में, हमारी प्रासंगिकता है कि हम इंडस्ट्रीज भी लगाएं, सर्विस सेक्टर भी लगाएं, लेकिन उसमें पर्यावरण और व्यक्ति की जीवन शैली दोनों पर उन्होंने विशेष ध्यान दिया है। इसलिए सरकार में या प्रशासन में केवल राजस्व इकट्ठा करना वो तो प्रक्रिया है, लेकिन राजस्व इकट्ठा करने के साथ साथ उस राजस्व इकट्ठा करने में राजस्व देने वाला उसको किस तरीके से अधिकतम सरलता के साथ वो दे सके और उस राजस्व का उपयोग ठीक हो रहा नहीं हो रहा, केवल अपने विभाग तक नहीं, सामाजिक कल्याण की योजनाओं तक पैसा ठीक से जा रहा नहीं जा रहा, उसके लिए पब्लिक अकाउंट कमेटी बनी हुई है, उसकी रिपोर्टों को आप देखेंगे तो आपको अध्ययन लगेगा कि जो धन का उपयोग हो रहा है वह ठीक दिशा में नहीं होता है। तो शासन के अंदर कई सारी चीजों की कमेटियां हैं, यहाँ पर स्टैंडिंग कमेटी जो समय समय पर रिव्यू करती थी उसका भी अध्ययन करना पड़ेगा। इसलिए जब संसद की ट्रेनिंग करने आप यहाँ पर आए तो यहाँ की लाइब्रेरी, यहाँ की डिबेट, यहाँ की चर्चा, संसद की कार्रवाई, कार्य पद्धतियां और इस कार्य पद्धतियों, चर्चा, संवाद, डिबेट, संवाद से किस तरीके से इतने बड़े देश के अंदर जहां अलग अलग भाषा, अलग अलग संस्कृति, जहां इतनी विविधता, इतनी विशालता होने के बाद भी हमने संविधान से लेकर 75 वर्ष में कभी डिबेट और चर्चा कर कर लोगों के जीवन में परिवर्तन किया। और आज हमें इस बात का गर्व है कि भारत का लोकतंत्र सबसे सशक्त है, मजबूत है, पारदर्शिता है। यहां पर लोगों को अभिव्यक्ति है, बोलने की आजादी है, बहुदलीय व्यवस्था है, अपनी अपनी विचारधारा से लोग अपने बात को रखते हैं। लेकिन जब देश का सवाल आता है तो सारे देश के अंदर संसद जोड़ने का काम करती है। इसलिए आपके लिए महत्वपूर्ण दो दिन है, लेकिन महत्वपूर्ण दो दिन बहुत महत्वपूर्ण है। मुझे लगता है कि यहाँ के अनुभव का लाभ आपको जीवन में मिलेगा और इस अनुभव से आप एक सकारात्मक परिवर्तन की दिशा तय कर पाएंगे। आपको बहुत बहुत धन्यवाद।